नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की शुरुआत करते हैं इस संपादकीय के साथ, जिसका शीर्षक है टेक टैक्ट। इस संपादकीय को लिया गया है द हिंदू न्यूज़पेपर से और यह संपादकीय जीएस पेपर टू में शामिल विषय भारत एवं इसके पड़ोसी संबंध के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार है सरकार द्वारा चीनी मोबाइल ऐप्स पर प्रतिबंध। इस वर्ष यह चौथी बार है जब भारत सरकार के द्वारा चीनी मोबाइल ऐप पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की गई है। इससे पहले जून, जुलाई और सितंबर महीने में भारत सरकार ने चीनी मोबाइल ऐप पर प्रतिबंध की घोषणा की थी, जिसका कारण है वर्तमान भारत चीन की सीमा पर चल रहा गतिरोध। भारत सरकार के द्वारा चीनी मोबाइल ऐप्स पर जो बैन लगाया गया है उसका आधार है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 की धारा 69 ए। इसके अनुसार देश की संप्रभुता, सुरक्षा और एकता के हित में सरकार कंप्यूटर रिसोर्सेस के आम लोगों तक पहुंचने को ब्लॉक करने का आदेश दे सकती है और अगर सरकार के इस आदेश की अवहेलना की जाती है तो फिर सात वर्ष के जेल की सजा और जुर्माने की भी व्यवस्था है। अगर सुरक्षा विशेषज्ञों की माने तो उनके अनुसार जिन ऐप्स पर प्रतिबंध लगाया गया है उनसे चार प्रकार का खतरा है। आखिर देखिए कि वो चार प्रकार के खतरे हैं क्या। पहला है राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरा। इसके अंतर्गत ये ऐप डेटा सिक्योरिटी के लिए नुकसानदायक हैं, जिससे राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरा है। इसके साथ ही इनसे जासूसी होने का भी खतरा है। ऐप के जरिए चीन की सरकार पॉलिटिकल और मिलिट्री इंफॉर्मेशन हासिल कर सकती है। दूसरे प्रकार का खतरा है यूजर्स की प्राइवेसी को खतरा। इसके अंतर्गत देखिए क्या है, ये जितने भी ऐप हैं ये कैमरा, माइक्रोफोन और लोकेशन का एक्सेस मांगती हैं और ऐसा शक है कि इस डेटा को चीन की एजेंसियों से साझा किया जाता है। तीसरा खतरा है डेटा लीक होने का खतरा। इसके अंतर्गत इन ऐप्स के सर्वर बाहर हैं, इसलिए ये यूजर्स की डिटेल, लोकेशन और पर्सनल डेटा एडवर्टाइजर को बेच सकते हैं। और चौथा खतरा है साइबर अटैक का खतरा। इसके अंतर्गत चीन की ऐप्स में कई स्पाईवेयर मिले हैं, जिसके जरिए यूजर्स के फोन में ट्रोजन आ जाता है। ट्रोजन एक तरह का मालवेयर होता है जिससे मोबाइल के सारे डेटा को प्राप्त किया जा सकता है। सरकार ने मोबाइल ऐप्स पर पाबंदी की घोषणा उस समय की है जब सीमा गतिरोध को कम करने के लिए दोनों देशों के बीच वार्ता चल रही है।
अब सरकार के द्वारा ऐप पर पाबंदी की घोषणा के बाद चीन की प्रतिक्रिया भी आई। चीन ने यह प्रतिक्रिया दी है कि भारत राष्ट्रीय सुरक्षा के खतरे का बहाना बना रहा है। भारत को चीन के प्रति इस भेदभाव के दृष्टिकोण में सुधार करने की आवश्यकता है ताकि भारत और चीन के मध्य यह जो द्विपक्षीय सहयोग है उसको नुकसान ना पहुंचे। अब चीन की प्रतिक्रिया उचित नहीं जान पड़ती है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि चीन खुद राष्ट्रीय सुरक्षा के नाम पर अपने इंटरनेट वर्जन का विकास कर चुका है। यहां तक कि चीन राष्ट्रीय सुरक्षा के नाम पर इंटरनेट सेवा को नियंत्रित और सेंसर्ड भी करता है। अब अगर भारत सरकार के इस कदम की हम समीक्षा करें तो समीक्षा के अंतर्गत पहले हम बात करते हैं लाभ की। तो देखिए, भारत अपने इंटरनेट सेवा के इस बड़े बाजार का उपयोग चीन के साथ वर्तमान सीमा गतिरोध को कम करने में कर सकता है, क्योंकि ऐप्स पर जो प्रतिबंध लगाए गए हैं इससे चीन को आर्थिक नुकसान का खतरा है। वहीं भारत के वैसे ऐप्स जो चीनी ऐप्स का विकल्प हो सकते हैं, उनके पास भारतीय बाजार में पहुंच विस्तार करने का इससे अच्छा मौका नहीं है। अब इस कदम से जुड़े हुए दूसरे पक्ष को देखते हैं, जो है जोखिम का पक्ष। ऐसा माना जा रहा है कि तकनीक के मामले में भारत की जो वैश्विक महत्वाकांक्षा है, ऐप्स पर बैन लगाने से इस महत्वाकांक्षा को चुनौती मिल सकती है। यह चुनौती दो रूपों में मिल सकती है। पहला कि भारत और चीन के मध्य गैर पारंपरिक युद्ध प्रारंभ हो सकता है, जो व्यापक तकनीकी क्षेत्र से संबंधित होगा। वह इस तरीके से कि सरकार भारत में आईओटी मतलब इंटरनेट ऑफ थिंग्स और 5G तकनीक का विकास एवं विस्तार करना चाहती है और इसके लिए चीनी कंपनियों का सहयोग एवं तकनीक की आवश्यकता पड़ेगी। तो भारत सरकार के द्वारा जो चीनी ऐप्स पर बैन लगाया गया है, तो यह अंदेशा है कि चीन की कंपनियां अपने उस तकनीक को देने में हिचकिचाए। देखें दूसरा रूप कि ऐप्स को बैन करने पर वैश्विक निवेश और इंटरनेट कंपनियों को एक गलत संदेश जाएगा। हालांकि वैश्विक स्तर पर चीनी कंपनियों और चीनी तकनीक को विरोध का सामना करना पड़ रहा है। जैसे एक उदाहरण देखें, अमेरिका में ट्रंप प्रशासन ने 18 सितंबर को वीचैट और टिकटॉक जैसे चीनी ऐप्स को बैन किया था। 20 सितंबर से यह बैन लागू होना था और 12 नवंबर को पूरी तरह से ऐप्स को बंद किया जाना था, लेकिन मामला अदालतों में उलझा रहा। ट्रंप प्रशासन ने अक्टूबर में भी यह प्रयास किया कि बैन लागू रहे, लेकिन चुनाव के बाद प्रेसिडेंट इलेक्ट बाइडेन ने इस मुद्दे पर अपनी स्थिति स्पष्ट नहीं की है। इस वजह से यह बैन फिलहाल प्रभावी नहीं है। अब इन परिस्थितियों में आवश्यकता इस बात की है कि इंटरनेट के विनियमन से संबंधित जो नीतियां हैं, उन नीतियों पर अपना दृष्टिकोण भारत सरकार स्पष्ट करे और लंबे समय से लंबित डेटा प्रोटेक्शन लॉ को लागू करे। अगर भारत वैश्विक स्तर पर तकनीकी युद्ध में जीतना चाहता है तो उपर्युक्त मुद्दों पर अपनी स्पष्टता बनाए रखे और भारत में तकनीक के विस्तार के लिए आवश्यक उपयुक्त वातावरण का निर्माण करे। इस प्रकार इस संपादकीय के माध्यम से हमने भारत द्वारा चीनी ऐप्स पर लगाए गए प्रतिबंध के अलग-अलग आयामों पर चर्चा की। अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है टॉक टू द फार्मर. इस संपादकीय को लिया गया है इंडियन एक्सप्रेस से और यह संपादकीय जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय कृषि उत्पादन का भंडारण, परिवहन तथा विपणन, न्यूनतम समर्थन मूल्य के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। देखते हैं इस संपादकीय को भी विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार क्या है? कृषकों का विरोध। मामला यह है कि मानसून सत्र के दौरान सरकार के द्वारा तीन कृषि विधेयक को संसद में प्रस्तुत किया गया। प्रस्तुत करने के बाद यही विधेयक कानून का रूप धारण कर चुकी है। तब से किसानों के द्वारा विरोध प्रदर्शन जारी है। विरोध का आलम यह है कि पंजाब के किसानों ने कई हफ्तों तक रेल की पटरियों पर प्रदर्शन किया। इससे रेलवे को लगभग पंद्रह हजार करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। अब हम देखते हैं कि ये तीन कृषि कानून आखिर हैं क्या। पहला कानून कृषि उपज व्यापार और वाणिज्य संवर्धन और सरलीकरण अधिनियम 2020। इसके अनुसार एक ऐसे वातावरण के निर्माण का प्रावधान है जहां किसान और कारोबारी मंडी से बाहर, मंडी का मतलब यहां पर है एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमेटी, से बाहर फसल को बेच या खरीद सकते हैं। वहीं एपीएमसी के अंतर्गत जो राज्यों की सीमा की अनिवार्यता होती है, मतलब ये कि एक राज्य के एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र के अंतर्गत ही किसान और व्यापारी फसलों को खरीद और बेच सकते हैं, तो इस अधिनियम के द्वारा राज्य की सीमा संबंधी पाबंदी की जो अनिवार्यता थी उसको समाप्त कर दिया गया है। अब इस कानून पर दोनों पक्षों के अपने अपने तर्क हैं। देखिए, कृषकों का यह कहना है कि यह जो नया कानून लाया गया है इससे मंडियां समाप्त हो जाएंगी और अगर मंडियां समाप्त होती है तो फिर किसानों के लिए सरकार के द्वारा रबी और खरीफ फसलों के लिए मिनिमम सपोर्ट प्राइस को जारी किया जाता है, सरकार उसे भी समाप्त कर देगी।
जबकि सरकार का पक्ष यह है कि एमएसपी भविष्य में भी जारी रहेगी और किसान को अब अपने उत्पाद को बेचने की स्वतंत्रता है कि वह मंडी में बेचना चाहे वहां भी बेच सकते हैं, और अगर वह बाहर बेचना चाहे, मतलब मंडी से बाहर बेचना चाहे, तो वहां भी किसान अपने कृषि उत्पाद को बेच सकते हैं। देखते हैं दूसरा कृषि कानून, आवश्यक वस्तु संशोधन अधिनियम 2020। इसके अंतर्गत अनाज, दलहन, तिलहन, खाद्य तेल, प्याज, आलू को आवश्यक वस्तु की सूची से हटा दिया गया है। इस पर दोनों पक्षों का तर्क देखते हैं। कृषकों का यह कहना है कि आवश्यक वस्तु की सूची से हटाने के बाद अब बड़े कृषि व्यापारी इन वस्तुओं का बड़े पैमाने पर भंडारण करेंगे, क्योंकि भंडारण की अब सीमा समाप्त हो गई है। तो इसका परिणाम यह होगा कि इन वस्तुओं की कालाबाजारी बढ़ जाएगी। जबकि सरकार का यह कहना है कि अब कृषकों को पहले की तुलना में ज्यादा लाभ होगा। लाभ यह होगा कि ऐसे कृषि उत्पाद जो तुरंत खराब हो सकते हैं, खरीदने की ऊपरी सीमा समाप्त होने के बाद अब कृषि व्यापारी इन उत्पादों को खरीदेंगे और अपने पास उसका भंडारण करेंगे। वहीं सरकार ने यह बात भी कही है कि इसी अधिनियम यह प्रावधान है कि अगर एक सीमा के बाद अगर इन वस्तुओं की कीमत बढ़ती है तो सरकार व्यापारियों को इन वस्तुओं के खरीदने पर भी पाबंदी लगा सकती है। और कुल मिलाकर यह अधिनियम इंस्पेक्टर राज को समाप्त करता है। तीसरा कानून, कृषि सशक्तिकरण संरक्षण कीमत आश्वासन और कृषि सेवा पर करार अधिनियम 2020। देखिए, इसके अंतर्गत यह प्रावधान है कि कृषकों के कृषि उत्पादों की बिक्री जो है वह खुदरा और थोक विक्रेताओं सहित निर्यातकों के द्वारा की जाएगी। और दूसरा, कृषकों और कंपनियों के मध्य कृषि समझौता से संबंधित फ्रेमवर्क का निर्माण किया जाएगा। अब जरा इस पर दोनों पक्षों का तर्क देखते हैं। कृषकों का यह कहना है कि यह जो कॉन्ट्रैक्ट या एग्रीमेंट होगा इसमें किसान कीमत को तय नहीं कर पाएंगे, और अगर कंपनी और किसान के बीच में विवाद की स्थिति बनती है तो फिर इसका लाभ बड़ी कंपनियों को मिलेगा। जबकि सरकार का यह कहना है कि यह किसानों की मर्जी है कि वह कॉन्ट्रैक्ट करें या कॉन्ट्रैक्ट ना करें। वहीं देश में दस हजार फार्मर्स प्रोड्यूसर्स ऑर्गेनाइजेशन बन रहे हैं और ये एफपीओ छोटे किसानों को जोड़कर फसल को बाजार में सही कीमत दिलाने का काम करेंगे। और अगर विवाद की स्थिति होती है तो फिर कोर्ट कचहरी जाने की जरूरत नहीं होगी, स्थानीय स्तर पर ही विवाद का निपटान किया जाएगा। अभी तक हमने बात की है उन तीन कृषि अधिनियमों की और उस पर दोनों पक्षों के तर्कों की। अब यहां पर यह बात भी कही जा रही है कि वर्तमान कृषक विरोध जो है उसमें ज्यादातर पंजाब और हरियाणा के ही किसान शामिल हैं। मतलब कि नए कृषक कानून से पंजाब और हरियाणा के किसानों को ही दिक्कत है। परंतु हमें यह बात नहीं भूलनी चाहिए कि पूर्व में जो भी कृषक आंदोलन हुए हैं, चाहे वो चंपारण हो, खेड़ा हो, बारदली हो, उनमें मुद्दे स्थानीय ही थे, लेकिन इसका प्रभाव व्यापक था। सरकार का यह कहना है कि तीनों कृषि विधेयक कृषि क्षेत्र में सुधार के उद्देश्य से लाए गए हैं, परंतु यह बात कही जा रही है कि इन तीनों कृषि विधेयक को कानून बनाने के लिए सरकार ने जिस तरीके को चुना और जिस समय को चुना वह कृषकों के मन में आशंका को बढ़ाते हैं। वह कैसे? वह इस तरीके से कि ना तो संसद के अंदर और ना ही संसद के बाहर इन तीनों कृषि विधेयक पर विस्तार पूर्वक चर्चा की गई। साथ ही साथ कोविड 19 के समय इसे संसद से पारित कराया गया और इसको कानूनी स्वरूप दिया गया ताकि किसान एक जगह इकट्ठा होकर विरोध ना कर सके। अब वर्तमान कृषक विरोध राजनीति से प्रेरित है या राजनीति से प्रेरित नहीं है, यह तो समय की बात है, परंतु इतना तो जरूर कहा जा सकता है कि अगर सरकार ने इस पर ध्यान नहीं दिया तो सरकार भविष्य में कृषि क्षेत्र में जो सुधार करना चाहती है उस सुधार को या विरोध पटरी से उतार सकता है। ये सुधार किस प्रकार के हैं? जैसे यूरिया की कीमत का निर्धारण बाजार आधारित करना, एमएसपी के स्वरूप में परिवर्तन और प्रत्यक्ष कृषि आय समर्थन। तीनों कृषि सुधार अधिनियमों की तरह अन्य सुधारों जिसकी अभी हमने चर्चा की है, ये कृषि क्षेत्र को सही स्वरूप देने के लिए और वैश्विक रूप से भारतीय कृषि क्षेत्र को प्रतिस्पर्धी बनाने के लिए अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि कहीं ना कहीं यह बात हमें स्वीकार करनी पड़ेगी कि भारतीय कृषि क्षेत्र में अभी प्रतिस्पर्धा की कमी है और इसी प्रतिस्पर्धा की कमी के कारण भारत ने अपने आप को आरसीईपी की सदस्यता स्वीकार करने से रोका। सरकार के लिए यह जरूरी है कि वह कृषक समुदायों से रचनात्मक वार्ता करे, मौजूदा कृषक विरोध का शांतिपूर्ण समाधान प्रस्तुत करे ताकि कृषकों के विश्वास की बहाली फिर से हो सके। तो इस प्रकार हमने आज के इस संपादकीय में दो संपादकीय पर विस्तार पूर्वक चर्चा की। ये रहा आज का प्रश्न, चीनी ऐप्स पर प्रतिबंध के विभिन्न आयामों को स्पष्ट करें। इसके साथ ही इस वीडियो को विराम देते हैं, फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.